डायबिटीज़ वैसे तो एक आम बीमारी है, लेकिन यह बहुत तेज़ी से बढ़ती जा रही है। डब्ल्यू एच ओ की माने तो दुनिया भर में 42 करोड़ से भी ज़्यादा लोग इस बीमारी से पीड़ित हैं, जबकि हर साल करीब 16 लाख मौतें सीधे तौर पर डायबिटीज़ के कारण ही होती हैं। इसलिए इसके पेशेंट को दोस्तों खान-पान से लेकर पूरी जीवन शैली पर ध्यान देना पड़ता है। दरअसल डायबिटीज़ में सबसे बड़ी दिक्कत होती है ब्लड शुगर लेवल का बढ़ना या फिर घटना। शुगर लेवल बढ़ जाने पर दोस्तों कई तरह की समस्याओं का सामना करना पड़ता है। चाहे आप बात करें ठीक से नींद ना आना, बहुत प्यास लगना, बार-बार पेशाब लगना और धुंधला दिखाई देना। शुगर लेवल के बढ़ने के दोस्तों ये कुछ संकेत हैं जो हमें देखने को मिलते हैं। जबकि भूख लगना, पसीना आना, बेचैनी और चिड़चिड़ापन महसूस होना शुगर लेवल घटने के दोस्तों ये संकेत हैं। इसके अलावा कुछ ऐसी भी बातें हैं दोस्तों जिन्हें टाइप टू डायबिटीज़ के पेशेंट को भूल कर भी नज़रअंदाज नहीं करनी चाहिए। फिर चाहे आप बात करें घाव का जल्दी ना भरना, आंखों के नीचे काले धब्बे होना, ठीक से सुनाई ना देना या फिर थकान या सुस्ती महसूस होना। नमस्कार दोस्तों और स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल swasthya salahkar पर। दोस्तों आज हम टाइप टू डायबिटीज़ के लिए यूज़ में लाए जाने वाले ऐसे ही कुछ ड्रग्स के बारे में बात करने वाले हैं जिसका यूज़ टाइप टू डायबिटीज़ होने पर उसको कंट्रोल करने के लिए किया जाता है। दोस्तों अगर आप भी टाइप टू डायबिटीज़ की समस्या झेल रहे हैं या आपका कोई करीबी समस्या से ग्रस्त है तो इन ड्रग्स के बारे में जानना दोस्तों आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल हो सकता है। और अगर आप इन ड्रग्स के बारे में जानते हैं दोस्तों तो हमारे साथ वीडियो में लास्ट तक ज़रूर बने रहिए, क्योंकि दोस्तों ये वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव होने वाला है जो कि आपको टाइप टू डायबिटीज़ में लिए जाने वाले ड्रग्स के बारे में काफ़ी कुछ इन्फॉर्मेशन शेयर करेगा। साथ ही हमारे वो दोस्त दोस्तों जो पहली बार चैनल पर आए हैं और वीडियो में जुड़े हैं तो उन सभी से रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और पास बने बेल आइकन के बटन को भी दबा दीजिए दोस्तों, जिससे कि आने वाली वीडियोज़ आपसे मिस ना हो। तो देर ना करते हुए दोस्तों आइए शुरू करते हैं हमारे इस वीडियो को और जानते हैं कि कौन से हैं वो टाइप टू डायबिटीज़ को कंट्रोल करने के लिए यूज़ में लाए जाने वाले ड्रग्स। दोस्तों आज इस ड्रग के बारे में हम बात करने वाले हैं वो है मेटफॉर्मिन। मेटफॉर्मिन दोस्तों एक ऐसा ड्रग है जो कि सबसे ज़्यादा यूज़ किया जाता है टाइप टू डायबिटीज़ को कंट्रोल करने के लिए। इंडिया में दोस्तों अगर हम बात करें तो ये जो ऐसा ड्रग है दोस्तों कई सारी कंपनियां इसको बनाती हैं अलग-अलग नाम से या फिर अलग-अलग ब्रांड नेम के अंडर में दोस्तों ये टैबलेट फॉर्म में आपको मिल जाता है। लेकिन दोस्तों हर टैबलेट में आपको प्राइजेज़ अलग देखने को मिलते हैं, उनका लेने का तरीका अलग देखने को आपको मिल सकता है। तो उसी के बारे में दोस्तों आज हम बात करेंगे हमारी इस वीडियो में। सो वन मोर टाइम दोस्तों लास्ट तक आपको जुड़े रहना है हमारे साथ वीडियो में। तो दोस्तों मेटफॉर्मिन के द्वारा बनाए जाने वाले कुछ ड्रग के जब अगर हम बात करें जो आज हमने लिए हैं तो दोस्तों उनमें शामिल है Glycomet, Gluconorm, Cetapin XR, Metatime और and Okamet. तो इन पांचों ड्रग के बारे में दोस्तों हम बात करने वाले हैं। इन पांचों ड्रग को कंपेयर भी करेंगे कि किसमें क्या सिमिलरिटी आपको देखने को मिलती है, क्या डिफरेंसेस आपको देखने को मिलते हैं, ये सारी इन्फॉर्मेशन दोस्तों आज हम बात करेंगे। तो सबसे पहले दोस्तों बात करते हैं मेटफॉर्मिन के बारे में। मेटफॉर्मिन दोस्तों जो है एक जेनरिक ड्रग है जो कि ऑलमोस्ट हर दूसरी कंपनी दोस्तों इस ड्रग को बनाती है अलग-अलग ड्रग के नाम से या अलग-अलग you know tablet के नाम से। तो इसी के दोस्तों ड्रग का यूज़ करके जो, जो पांच सबसे ज़्यादा ड्रग परचेज़ किए जाते हैं दोस्तों उनके बारे में आज हम बात करने वाले हैं, जिनमें ऑलरेडी हम बात कर चुके हैं, जिनमें शामिल है Glycomet, Gluconorm, Cetapin XR, Metatime या फिर ओकामेट। तो दोस्तों बात करते हैं इन सभी ड्रग के बारे में। अगर हम बात करें ग्लाइकोमेट की दोस्तों तो इसको बनाते हैं यूएसबी लिमिटेड। ग्लूकोनॉर्म को दोस्तों बनाते हैं ल्यूपिन लिमिटेड। सेटापिन एक्सआर की बात करें तो इसको बनाते हैं सनोफी इंडिया लिमिटेड। मेटाटाइम को बनाते हैं दोस्तों मैनकाइंड फार्मा लिमिटेड और, और ओकामेट को बनाते हैं दोस्तों सिप्ला लिमिटेड। अगर किस टाइप में मिलता है दोस्तों इसके बारे में बात करें ये ड्रग, तो ये मिलता है दोस्तों आपको टैबलेट के फॉर्म में। ये पांचों ड्रग दोस्तों आपको टैबलेट के फॉर्म में मिलते हैं। प्राइजेस की बात करें दोस्तों बहुत ही कम कॉस्ट में आपको ये ड्रग मिल जाता है, यानी कि ईजिली दोस्तों आप इसे खरीद सकते हैं कहीं से भी। बात करें दोस्तों ग्लाइकोमेट की जो कि यूएसबी लिमिटेड बनाते हैं, तो ये आपको मिल जाता है दोस्तों बारह रुपये अड़सठ पैसे में। ग्लूकोनॉर्म की बात करें दोस्तों ये आपको मिल जाता है तेईस रुपये चौहत्तर पैसे में। सेटापिन एक्सआर दोस्तों आपको मिल जाता है इकतीस रुपये चौरानवे पैसे में। मेटाटाइम मिल जाता है बारह रुपये बावन और ओकामेट आपको मिल जाता है सोलह रुपये सड़सठ पैसे में। कितनी टैबलेट दोस्तों आपको देखने को मिलते हैं इसमें, तो अगर हम बात करें टैबलेट की तो दोस्तों ग्लाइकोमेट में आपको मिलते हैं दस टैबलेट, यानी एक स्ट्रिप दोस्तों आपको मिलता है बारह रुपये अड़सठ पैसे का, जिसमें आपको दस टैबलेट देखने को मिलते हैं। ग्लाइकोनॉर्म की बात करें दोस्तों जिसको ल्यूपिन लिमिटेड बनाते हैं, तो इसमें आपको पंद्रह टैबलेट देखने को मिलते हैं दोस्तों। एक स्ट्रिप यानी एक पत्ते में आपको पंद्रह टैबलेट अवेलेबल हो जाते हैं। सेटापिन एक्सआर की बात करें दोस्तों जो जिसे जिसे सैनोफी इंडिया लिमिटेड बनाते हैं, तो इसमें आपको 20 टैबलेट देखने को मिल जाते हैं एक स्ट्रिप में। इकतीस रुपये चौरानवे पैसे दोस्तों इसका प्राइस है। बहुत ही कम कॉस्ट में दोस्तों आपको ये टैबलेट अवेलेबल हो जाता है। सिर्फ इकतीस रुपये चौरानवे पैसे में 20 टैबलेट आपको मिल जाते हैं एक स्ट्रिप में। मेटाटाइम की बात करें दोस्तों, इसे मैन मैनकाइंड फार्मा लिमिटेड बनाते हैं, तो इसमें आपको दोस्तों 10 टैबलेट मिल जाते हैं एक स्ट्रिप में। बारह रुपये बावन पैसे इसका प्राइस है। और दोस्तों ओकामेट में मिल जाते हैं आपको 20 टैबलेट एक स्ट्रिप में, जिसका प्राइस है सोलह रुपये सड़सठ पैसे। तो जो भी दोस्तों यहाँ पर ड्रग अवेलेबल होता है आपके आसपास के फार्मेसी पर या ड्रग स्टोर पर, तो वहाँ से दोस्तों आप इन ड्रग्स को परचेज़ कर सकते हैं टाइप टू डायबिटीज़ को कंट्रोल करने के लिए। लेकिन उससे पहले दोस्तों एक बार आपको डॉक्टर से भी बात करनी चाहिए। अब बात करते हैं दोस्तों इनका यूज़ कहाँ पर किया जाता है। तो दोस्तों इनका यूज़ किया जाता है सबसे पहले दोस्तों अगर हम बात करें मेटफॉर्मिन की, देखिए इन सभी दवाओं में जो कॉमन ड्रग है वो है मेटफॉर्मिन। दवाइयाँ जो है दोस्तों वो अलग-अलग नाम से यहाँ पर सेल की जाती हैं अलग-अलग कंपनियों के द्वारा। जैसा हमने बताया यूएसबी लिमिटेड इसको बनाता है, ल्यूपिन लिमिटेड बनाता है, सैनोफी इंडिया लिमिटेड की भी दोस्तों आपको ये ड्रग मिल जाती है, मैनकाइंड की दोस्तों ये ड्रग मिल जाती है, सिप्ला की मिल जाती है। तो कई लोग दोस्तों जो है you know ऐसे ब्रांड्स को प्रेफर करते हैं जिनका नाम जो दोस्तों बहुत ज़्यादा कॉमन है या जिनकी जो टैबलेट्स हैं वो बहुत ज़्यादा परचेज़ की जाती हैं। जैसे मैनकाइंड की अगर आप बात करें या सिप्ला की बात करें, ल्यूपिन की बात करें, तो ये बहुत ज़्यादा रिनाउंड कंपनीज़ हैं जिनके जो ड्रग हैं दोस्तों बहुत ज़्यादा परचेज़ भी किए जाते हैं और सेल भी किए जाते हैं। तो अगर दोस्तों इन कंपनीज़ के ड्रग आप लेना चाहते हैं तो वहाँ से ले सकते हैं, नहीं तो जो लेस कॉमन है जैसे आपने बात की यूएसबी लिमिटेड या फिर सैनोफी इंडिया लिमिटेड, तो इनके जो इनके जो ड्रग हैं दोस्तों वो भी आप परचेज़ कर सकते हैं। तो बात करते हैं कहाँ पर दोस्तों जो मेटफॉर्मिन है उसका यूज़ किया जाता है या किस प्रॉब्लम को ट्रीट करने के लिए किया जाता है। जैसे अभी तक आपने जाना डायबिटीज़ के लिए, टाइप टू डायबिटीज़ जो होता है उसके लिए तो दोस्तों इसका यूज़ किया ही जाता है। उसके अलावा दोस्तों कुछ और प्रॉब्लम में भी इसका यूज़ किया जाता है। तो बात करें दोस्तों अगर हम इस ड्रग के यूज़ की, तो ये यूज़ किया जाता है दोस्तों फर्स्ट ऑफ ऑल ये आपके टाइप टू डायबिटीज़ मेलिटस के लिए यूज़ किया जाता है। ब्लड शुगर लेवल को कंट्रोल करता है दोस्तों, ये आपके जो ब्लड शुगर लेवल बढ़ जाता है उसको नॉर्मलाइज करने के लिए इसका यूज़ किया जाता है। इसके अलावा दोस्तों जो विमेन में बहुत कॉमन एक प्रॉब्लम होता है जिसको हम बोलते हैं पॉलीसिस्टिक ओवरी सिंड्रोम, यानी कि पीसीओएस की दोस्तों जो प्रॉब्लम होती है उसको भी ट्रीट करने के लिए इस मेडिसिन का यूज़ किया जाता है। तो हमारी वो महिलाएँ, हमारी वो सिस्टर्स जो कि इस प्रॉब्लम को फेस कर रही हैं, पीसीओएस यानी पॉलीसिस्टिक ओवरी सिंड्रोम जो सिस्ट बन जाता है दोस्तों ओवरी में, तो वो भी दोस्तों इस ड्रग का यूज़ कर सकते हैं। लेकिन अगेन दोस्तों इस ड्रग का यूज़ करने से पहले अपने पास में किसी डॉक्टर से, आपके जो भी डॉक्टर हों उनसे एक बार आप कंसल्ट करें, उसके बाद ही दोस्तों इस ड्रग का यूज़ ड्रग का यूज़ करना आप शुरू करें। किस फॉर्म में मिलता है दोस्तों ये 500 एम एम जी में आपको मिलते हैं सभी ड्रग, तो 500 एम जी में अवेल कर सकते हैं अपने पास के ड्रग स्टोर से। तो बेनिफिट क्या होता है दोस्तों इस ड्रग को लेने का? बेनिफिट ये होता है दोस्तों जो आपका लिवर होता है दोस्तों उसमें जो ग्लूकोज का प्रोडक्शन होता है यानी जो ग्लूकोज बन रहा होता है उसको ये कम कर देता है, जिससे क्या होता है दोस्तों आपका जो एब्जॉर्प्शन होता है शुगर का वो हल्का हो जाता है या वो धीमा पड़ जाता है इंटेस्टाइन के अंदर। उससे क्या होता है दोस्तों आपका जो सेंसिटिविटी होता है इंसुलिन की तरफ, उसमें क्या होता है दोस्तों वो बढ़ जाता है, जिसके चलते जो है आपका जो ब्लड शुगर लेवल का परेशानी है वो कम हो जाता है। तो ये सभी जो मेडिसिन है दोस्तों एक ही काम करते हैं, क्योंकि जो ड्रग है वो कॉमनली इसमें एक ही यूज़ किया गया है जो कि है मेटफॉर्मिन। साइड इफ़ेक्ट दोस्तों क्या देखने को मिल सकते हैं आपको इस ड्रग के? तो ये साइड इफ़ेक्ट दोस्तों बहुत कॉमन है। फर्स्ट ऑफ ऑल मैं आपको बता दूं ये साइड इफ़ेक्ट ऐसे नहीं है कि आपको बहुत ज़्यादा सिवियरिटी देखने को मिलेगी, लेकिन इन केस अगर आपके साइड इफ़ेक्ट दूर नहीं होते हैं तो तुरंत आप डॉक्टर से अपने कंसल्ट करिए, जिससे कि आपको जो साइड इफ़ेक्ट है वो बहुत ज़्यादा आगे ना बढ़े या सिवियरिटी की ओर ना बढ़े। बट बहुत ही लेस कॉमन दोस्तों ये साइड इफ़ेक्ट देखे जाते हैं। तो अगर आप दोस्तों मेटफॉर्मिन ले रहे हैं अपने टाइप टू डायबिटीज़ को कंट्रोल करने के लिए, चाहे वो आप किसी भी कंपनी का परचेज़ करें, तो साइड इफ़ेक्ट के तौर पर दोस्तों आपको देखने को मिल सकते हैं नौशिया, वॉमिटिंग की दोस्तों परेशानी आपको देखने को मिल सकती है। हो सकता है आपका टेस्ट चेंज हो जाए, अगर आप इसको रेगुलरली ले रहे हैं तो टेस्ट आपका ख़राब हो सकता है। डायरिया की दिक्कत दोस्तों आपको देखने को मिल सकती है। उसके अलावा पेट में दर्द की शिकायत आपको महसूस हो सकती है या फिर भूख आपको हो सकता है कम लगे या भूख आपकी कम हो जाए। तो ऐसे कुछ सिम्टम्स आपको देखने को मिल सकते हैं इस ड्रग को यूज़ करने के टाइम। सो उसमें बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम में आने की ज़रूरत नहीं है, परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। इन केस अगर ज़्यादा ही आपको परेशानी लग रही है तो फिर आप अपने डॉक्टर से बात करके इसको जो है रोक सकते हैं, या जो भी डॉक्टर आपके आपको सजेस्ट करते हैं उसके अकॉर्डिंग दोस्तों आप इसको ले सकते हैं। कैसे लेना है दोस्तों आपको, तो इसे आपको स्वेलो कर लेना है, यानी कि एक ही बार में निगल जाना है दोस्तों। आपको इसे चबाना नहीं है, पीसना नहीं है, तोड़ना नहीं है, क्योंकि ये जो टैबलेट होते हैं दोस्तों ये सभी टैबलेट आपको खाने के साथ में लेने होते हैं या खाने के बाद आप इन्हें ले सकते हैं, खाली पेट आपको नहीं लेना होता है। या फिर अगर आपके डॉक्टर आपको जिस हिसाब से एडवाइस करते हैं उसके अकॉर्डिंग भी दोस्तों आप इसे ले सकते हैं। इन केस बिना डॉक्टर के एडवाइस के ले रहे हैं दोस्तों, तो जैसा कि हमने आपको बताया कि एक ही बार में स्वेलो कर लेना है, चबाना नहीं है, पीसना नहीं है, तोड़ना नहीं है। खाने के बाद ही दोस्तों आपको लेना है, एम्प्टी स्टमक आपको इन्हें नहीं लेना है। बेस्ट रहेगा आप अपने डॉक्टर के सजेशन के अकॉर्डिंग इसे लें। सेफ्टी एडवाइस की बात करें दोस्तों, इस ड्रग को लेते समय आपको क्या बातें का, किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, किन सेफ्टी मेजर्स को आपको अपनाना चाहिए। तो अगर हम बात करें दोस्तों इस ड्रग की, यानी कि अगर हम बात करें मेटफॉर्मिन की दोस्तों, तो इसे लेते समय आपको अल्कोहल के साथ में बिल्कुल भी नहीं लेना है। अल्कोहल के साथ में लेना इसे दोस्तों बिल्कुल भी सेफ़ नहीं माना गया है। इसके सीवियर साइड इफ़ेक्ट आपको देखने को मिल सकते हैं बॉडी के ऊपर। बात करें प्रेगनेंसी की दोस्तों, प्रेगनेंसी में क्या आप इसे ले सकते हैं? तो अगर आपके डॉक्टर दोस्तों आपको रेकमेंड करते हैं, प्रिस्क्राइब करते हैं, तो बिल्कुल आप इसे ले सकते हैं, उसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। बट विदाउट प्रिस्क्रिप्शन दोस्तों इसे आप ना लें, क्योंकि वो कहीं ना कहीं अच्छा नहीं रहेगा आपकी बॉडी के लिए। वहीं ब्रेस्ट फीडिंग जो विमेन हैं दोस्तों, जो ब्रेस्ट फीडिंग कर रही हैं, क्या वो ले सकती हैं? तो वन मोर टाइम दोस्तों, अगर डॉक्टर आपको प्रिस्क्राइब करते हैं देन इट्स एब्सोल्युटली फाइन, आप इसे बिल्कुल ले सकते हैं। इन केस डॉक्टर अगर रिकमेंड नहीं कर रहे हैं तो इसको आप अवॉइड करिए। अपने आप से दोस्तों इस ड्रग को लेना या बंद करना मत करिए। ड्राइविंग करते हुए क्या ले सकते हैं? तो बिल्कुल आपको ड्राइविंग करते हुए इसे नहीं लेना चाहिए, क्योंकि ये जो होता है दोस्तों, जैसा कि हमने बताया, इसके साइड इफ़ेक्ट के तौर पर जैसा कि आपने देखा, आपको वॉमिटिंग की परेशानी हो सकती है, नौशिया की दिक्कत हो सकती है, डायरिया की भी दिक्कत आपको देखने को मिल सकती है। तो ये दोस्तों कुछ इसके जो साइड इफ़ेक्ट हैं वो आपको हो सकते हैं ड्राइविंग के दौरान, जो कि कहीं ना कहीं फिर आपकी जो सिचुएशन है उसको ख़राब कर सकते हैं। तो ड्राइविंग के दौरान भी दोस्तों आप इसका यूज़ ना करें, इसको लेने से बचें। अगर आपने ड्राइविंग कंप्लीट कर लिया तो आप इसे ले सकते हैं, या फिर अगर आपको लगता है कि ड्राइविंग में जो है अभी समय है आपका पाँच से छः घंटे का समय है, तो पाँच से छः घंटे दोस्तों पहले आप इसको ले सकते हैं। लेकिन अगेन दोस्तों अगर आप इसको लेना ही चाहते हैं तो एक बार अपने डॉक्टर से कंसल्ट करें, उसके बाद ही दोस्तों इस ड्रग को आप लेना शुरू करें।
किडनी और लिवर से संबंधित दोस्तों जिनको परेशानी है या अपना ट्रीटमेंट किसी भी तरीके से करा रहे हैं किडनी और लिवर से संबंधित, या परेशानी आपको चल रही है, आप उसको फेस कर रहे हैं लंबे समय से, तब भी दोस्तों आप इसे डायरेक्टली लेने से बचें। अपने डॉक्टर से एक बार बात कर लीजिए, क्योंकि ऑलरेडी आप एक ट्रीटमेंट कहीं ना कहीं ले रहे हैं लिवर और किडनी से संबंधित, या प्रिकॉशंस ले रहे हैं लिवर और किडनी से संबंधित जो भी आपका प्रॉब्लम है, तो उसके लिए दोस्तों एक बार आप डॉक्टर से बात करें। देन दोस्तों अगर आपके डॉक्टर आपको सजेस्ट करते हैं, रिकमेंड करते हैं, देन आप इसको ले सकते हैं, लेकिन खुद से दोस्तों आप इसे ना लें। इसके बाद दोस्तों किन ड्रग्स के साथ में आपको इसे नहीं लेना है। कई बार ऐसा होता है दोस्तों आप दो अलग-अलग तरह की दवाइयाँ ले लेते हैं तो उसका रिएक्शन आपको देखने को मिलता है शरीर पर, तो कहीं ना कहीं वो अच्छा नहीं होता है आपके शरीर के लिए। ऐसे में इस दवाई को लेकर, इस ड्रग को लेकर भी दोस्तों आपको नॉलेज रखना चाहिए कि किस ड्रग के साथ में आपको इस ड्रग को नहीं लेना है, जो कि दोस्तों आपके लिए अच्छा नहीं हो सकता है आपकी हेल्थ के लिए। तो अगर हम बात करें दोस्तों कुछ ड्रग की, तो इनमें शामिल हैं दोस्तों कीटोटाइफिन के साथ में दोस्तों आपको इसे नहीं लेना है। कीटोटाइफिन जो एक ड्रग आता है उसके साथ में आपको इसे नहीं लेना है। एमिलोराइड के साथ में दोस्तों आपको नहीं लेना है इस ड्रग को। एमिलोराइड जो दोस्तों वो सीरियस हो सकता है आपकी हेल्थ के लिए। कीटोटाइफिन की बात करें, ये भी दोस्तों लाइफ थ्रेटनिंग हो सकता है, कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा सीवियर कंडीशन कर सकता है अगर आप ऑलरेडी कीटोटाइफिन को ले रहे हैं ड्रग के तौर पर। इसके अलावा दोस्तों बैक्लोमेटासोन के साथ में दोस्तों आपको इसे नहीं लेना है। बैक्लोमेटासोन भी जो है वो सीरियस सिचुएशन क्रिएट कर सकता है। और लास्ट में दोस्तों आपको बैक्टामेथासोन के साथ में भी इसे नहीं लेना है, जो कि आपके लिए सीरियस हो सकता है हेल्थ के लिए। तो ये कुछ ड्रग हैं दोस्तों जिनके साथ में आपको इस ड्रग को नहीं लेना है अगर आप अपने टाइप टू डायबिटीज़ को कंट्रोल करने के लिए इस ड्रग को लेना चाह रहे हैं तो। तो दोस्तों आज इस वीडियो में हमने बात की टाइप टू डायबिटीज़ को कंट्रोल करने के लिए लिए जाने वाले ड्रग जिसका नाम है दोस्तों मेटफॉर्मिन। इसके अलावा दोस्तों कौन-कौन सी वो कंपनियां हैं जो इस दवाई को बनाती हैं अंडर डिफरेंट नेम्स, उनके बारे में दोस्तों हमने बात की, प्राइस कितना होता है, किस तरह से आपको यूज़ करना है, किस रेंज में आपको मिल जाता है दोस्तों, क्या प्रिकॉशन लेना है, क्या साइड इफ़ेक्ट आपको देखने को मिल सकते हैं, सेफ्टी एडवाइजेस के बारे में दोस्तों बात। तो ओवरऑल दोस्तों हमने पूरा इस टैबलेट को, इस ड्रग को कवर करने की कोशिश की है हमारे इस वीडियो में। आशा करते हैं दोस्तों वीडियो आपको जो है पसंद आया होगा, इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। अगर ऐसी और भी वीडियो दोस्तों आप देखना चाहते हैं तो then do subscribe to the channel, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे कि आगे भी दोस्तों आपको ऐसी वीडियोस मिलती रहें और आप जुड़े रहें हमारे चैनल swasthya salahkar के साथ। वीडियो में आप सभी अंत तक जुड़े रहे दोस्तों, उसके लिए आप सभी का धन्यवाद।